पाज साथ मिट बात करांगा पढ़ाओ क्यों कोन गुर्जी? कोन पढ़ाओ? मास्टर मैं हूँ किय है? हम इतनी भरतिया निकालेंगे कि Confuse हो जाओगे कोन से कीतियारी करूँ? बड़ी दुइदा में फसे हुए है कि किसकी त्यारी करूँ, किसकी नहीं करूँ हो ना वे तो यह बटा अजीब अजीब हो ना गुर्जी मैं कितना गंटा पड़ूँ तो मन बेर बहुत तनक पड़नों ही है तो फिर तो गंटा के देखे भगवान की बगती और पड़ाई अजीब कभी कर गंटे नहीं देखते मैं पुन सी करूँ तो तू एक दिन श्यांत मनूँ एक कमरेम लाइट कर गिये बंद और बैठ ये तू खुद अपने आपने पूछ कर मैं क्यांगी करूँ मैं गैलेडी साल क्यांगी करी सेकिंड ग्रेडी करी तो बिंगी अब कर ले परियास करेड़ो है तेरो थोड़ो बहुत बच्चों है अब ट्राइट ग्रजी गैलेडी बार तो मैं एक नम्मर उर्यों कोई बात नी तो लग भग 90 परतिसत बच्चे एक बार मंजिल के नजदीक जाकिये जरूर रहते एक बार गए उसके जस्ट बाद सीथे अंदर सब के साथ होता है तू कोई दुनिया को न्यारो कोने अब आमाले कर तू एक नम्मर उर्यों तो अगली बार तो तू निश्ची तीमाए कोई रोकणियों कौन था न तो बाई करनी जदकी तू पिछी त्यारी करिए तो बुर मैनत करनी पड़े तू दो नूर तिन नूर चारूं महा भारत के युद्ध के समय की बात है अरजुन का पुत्तर था अभिमन्यू कुर्चेतर के युद्ध में मारा गया शाम को अरजुन पहुंचा पूछा कि किस वज़े से मारा गया तब जैदर्थ ने कहा तब युधि कि रचावार जैदर्थ है तब अरजुन ने परतिग्या ले ले की कल सुरियास्ट से पहले मैं जैदर्थ का बड़ करूँंगा अगर नहीं कर पाया तो मैं घनी समादी ले लूँँगा दूसरे दिन माहाभार्थ के युद में अरजुन ने कहा कि है के सव मुझे जैदर् तुम्हें परतिग्या करने की कहा जरूरत थी अरजुन तब उसने कहा कि हे के सव क्या जैदर्थ मरने के योग्य नहीं था हाँ था फिर परतिग्या में आतबांधने की कहा जरूरत थी कभी तुमने ये कहा था कि मेरी नजरें सिर्फ चीडी की आँख पे हैं आज इस युद आदा धान सुरिये पे रहेगा तुम लक्से से भटक गए हो और जुन अगर उस युद्ध में अगर कृष्ण अपना चमतकार ना दिखाते तो साइज जैदर्थ नहीं मारा जाता क्यूंकि अब उसका आदा धान LDC पे था अदा राजस्तान पुलिस के था त्यारी एकर मैं यह नहीं कहता कि तो LDC की त्यारी कर रहा है राजस्तान पुलिस का पेपर ने दे हाँ दे भाई क्यूंकि LDC से तो छोटा सले बसे LDC के अंदर आ गए है राजस्तान पुलिस लेकिन मैं यह नहीं कहूंगा कर आई लागयो रहे। त्यारी एकर LDC की कर बले जैकिंड ग्रेड की कर तो भी LDC की दे, जैकिंड इबिर आस्तान पोली की दे, SI की दे, ये सरकारी नोकरी ये जहां लगो वहीं चिफ़ जओ लेकिन ये नहीं कहता कि दोनों साथ में जारी रख, त्यारी एक रखनी है, पेपर चाहिए सारे देते रहूं, कुर्जी के टाइप हूं पड़ों, हाँ, आज आई जवा देते, पड़ाई, आदो हुद यही समझ मैं को नियाक भाई, पड़ों के टाइप हूं, विल्कुल तेरी बाद जाई, बताओ परियोग हमेशा छोटे-छोटे करो जिन्दगी में, हम लोगों की आदत होती है, हम बड़े परियोग करते हैं, परतिग्या लेते हैं, आज गए बाद मैं मैं कदी चाह कोन पियूं, तो भाई तेरों कोन रही जेज को इती बलम भी परतिग्या करे ही क्यों, आपन छोटा- मैं कल-कल चाही नहीं पियूंगा, बस only for कल के लिए, एक दिन तो कर सकते हो, तो कर सको नहीं, एक दिन तो कर सको हो, फिर एक दिन ये सोचना, कि मैं रोध छत पे जाके बैठता हूं आदे गटे, कल नहीं बैठूंगा, आप नहीं बैठे, गुर्जी यूं के ओगो, की को माल लो आपको जर्दा खाने की आदत है, मैं यह नहीं कहता है, जर्दा हमेशा के लिए छोड़ दो, कोई बात नहीं, आदत है आपको, सिर्फ एक दिन, ये सोचना कि मैं आज-ाज के लिए जर्दा नहीं खाऊंगा, और उस परियोग में आप सपल हुई है, गुर्जी के होगो, की को नहीं, एक दिन बस में बैठे-बैठे ये सोच लेना कि आज मैं बारे कोन दिखूँ, और एक दम ध्यान, बारे तो जान ही कोन दिखूँ, क्यों खिड़की माद्दा तो खिड़की में के हिसाब हुँ बेठा उबेरो ये, और आप सपल हुई है, फेर गुर इतना ही परियोकर, मैं आज शाम को चार की जगे तीनी रोटी खूँ, या कई बर के वेगा मेरो वेट ज्यादा होजे, तो मैं आई करूँ, कोई मैं रोटी खाना नहीं छोड़ता, चार की जगे मैं तीनी, मैं गरगान कूँ देखो, रोटी आज तीनी ले आई देनी है, म आज मैं सिर्फ और सिर्फ एक ही घंटे पढ़ूँ, अगर आपने वो छोटे छोटे परियोग की हैं, तो आज आप एक घंटे बैठ की पढ़ लोगी, वरणा नहीं पढ़ पाओ, फिर कभी एक दिन की परतिग्या करके देख लेना कि हाँ, आज तो एक दिन बैठूँ, प गाउं छोड़ना ही होगा तुम लोगों को, मैं भी गाउं का हूँ, लेकिन फिर भी कहना पड़ता है, हमारे यहां लोग छोटी मान सिखता के होते ही, कोई लड़की बाहर त्यारी करने के लिए गई है, वो क्या होता है, गाउं में एक गौाड होए, बठा आदमी आओग मेरगा, बंग पेट बारे निकलेड़ो चोखो, और आंगली सुन्डी अमा दिया राखेगा, नार है, किसी पड़्ड है, बठ मज्जा ले, अब वो बात मान लो गूमफिर के उस लड़की के आगे गई, दिमाग खराब तो होगा, लेकिन क्या कहें, किसको समझाएं, उन् उन्हें जवद कहते हैं, तनह वेरू है, मैं केघ रूना, सलेक्शन करवाओ, सलेक्शन करवा के उनको जवाब दो, इसे बोलते हैं, मोन जवाब, मोन जवाब देणा सीखो आप, फिर देखो मजा, फिर कही घगा, भाएं, जिजिन सलेक्शन हो, ना, ना मान तो वेरू हो तो तेरकन और कोई उप्सन ही को निया बोलन खातर ना आए नहीं बस गाउम माती नो बारत यूँआ रहाथी बठ़ी रहेगे त्यारी करती चोखी त्यारी करी आप अब उनके पास कोई उप्सन नहीं इसके लावा बोलने के लिए लिए पहले क्या बोलते है ना रहे आए उस्पिटल में बाकी को दिवां काम कुन पड़े उनकी नेगेटिविटी थोट होती है वो चोड़ कि वो मदुमकी कभी सेद इखटा नहीं कर सकती जो चाता चोड़ कर दूर तक नहीं जाती तुम्हें दूर तक जाना होगा तुम्हें वो चीजें छोड़नी होगी पहला काम पड़ाई के लिए यह योगी कि आप जहां रहते हो वो चेतर छोड़ दो घर छोड़ दो वो बले आप दूसरी जगह जाकि उसी सहर में दूसरी जगह रूम लेलो लेकिन घर छोड़ दो छोड़ना पड़ेगा तुम्हें कुछ पाने के लिए सहद इखटा करने के लिए यह काम तो तुम्हें करना होगा थोट बताऊं था मैं जिया हो मोबाईल राखो वो है पचास अजार मैं गाम मैं कदीकी नहीं बताऊं को नहीं मन अगर कोई पूछ ले नी कि हो मोबाईल किता गए मैं बान के को ना ओई पांसा जार तो पुछवा क्यों गुर जी अगर मैं बान आ के दिनी वो पचास जार गोए तो बेरो एक ये कहगा एक तो सिसकारो मारेगा फिर कह गा रहे है पचास जार में तो बेंस आ जाती अरे तो क्योंकि बंगो दिमाग सिर्फ बेंस बेड बकल डी तक की सीमी थे बान बेरो को निका भेंस उपर भी चीज लिप में रहने वाड़े एक विक्तिश्य कहता हूं कि यार ये पचास का है पता है वो क्या कहेगा वाई ये कुछ नहीं है आई फोन टेन आया है नब्बेजार रुपय को बड़ो स्चांदार मोबाइल है ये अंतर होता है थोट का हम लोग वहीं फसे में हैं गाह भेंस क्या पर करते हम क्या पूचन जाओं जैकिको आरेष में सेलेक्षन हो घूआ जाओं जाओं जैसे क्या आई बार मैं ने देखता हूं आ ये सारिसका इंट्रियू आता है वेरेवाज एंट्रियू हम क्ये कह है हम बस 500 गंटे पड़ा करते थे वाइ पांचय गंटा माजका ल मतलब आपको सही गाइडेंस नहीं देंगे। पिछे मैं भी एक सेमिनार में गेड़ेंगे बारी साइड हो। वो बता रहे हो पांच से गंटे पड़ता हूँ और मैं फिर अकेला बेठे अमजा कमें क्यों गुर्जी साथ ची कौन बताई चाहिए। के गंटा पड़ता हूँ मुझे ये नहीं पता था कब सवेरा होता है और कब साम होती है। पड़ना है तो फिर घंटे नहीं देखना है। पड़ना है तो फिर पड़ना ही है। एक लक्से इसे ही बोलते हैं। कुछ कई बार गाओं भी छोड़ दिया, सहर भी चले गई, फिर भी को नहीं ओरी। तो मनें दस्यू में बैठे थे बस पांत सेगंटे उसके बाद तो कदी कि एक जगा बैठे ही कोजी सिटिंग पावर थोड़ी भूत तो बनानी पड़ेगी आपको अब बात आती है किये बात है चोटा चोटा परियोग में क्ये करना हम क्या करते हैं जैसे हिस्ट्री पढ़नी यही मेवाड आएगा तुम्हारे सामने यही मारवाड आएगा यही राठोड आएंगे यही सिसोदी आएंगे यही चोहान आएंगे वही मारणा परताब वही हल्दी गाटी का युद पंदरा सो चिंतर वही मों इधर मान सिंग सेना पती वही इधर मारणा परताब सारी च प्रकार गें वो नजदीक आओगा आवाज देंगा आपा मिन अलग कर देंगा थोड़ी देर बाद भूम फिर गेंगे वो और आज़ेओ भूम करता हुद फिर आपा नाक कर देंगा अपने बढ़ रहे हैं तीसरी बार वो फिर आएगा अब आपने बिपी आई उजी तेरित गंटा ओगी ऐसा कि यह चीजे तुम्हारे सामने दुबार आएगी यही जो पढ़ रहे हैं आप नदियां भूतिक परदेश राजस्तान के जिले यह महरना परताब यह हिस्ट्री यह सारी की सारी चीजे तुम्हारे सामने दुबार परटा आगे छुटाओ नहीं गए ले जो चीज पढ़ रहे हो उसे तो एक चीज को उठाओ गभी क्यू उठाओ लंबो चोड़ो बस एक टोपिक उठाओ कि आज मुझे सिर्फ और सिर्फ मारना परताब ही पढ़ना है मुझे मतलब नहीं मारना परताब के पिता उदे सिंग ने क्या किया मुझे नहीं पता मारना परताब के पुत्तर अमर सिंग ने क्या किया बले इस एक टोपिक में मुझे एक गंटा लगे, पांच गंटा लगे, एक दिन लगे या एक नहीं न लगे लेकिन पढ़ू आई किसी एक टोपिक में एक घंटी से ज़्यादा नहीं लगता हूँ लेकिन इस तरीके से कि दुबारा पढ़ना नहीं पड़े सिर्फ और सिर्फ रीडिंग मारनी पड़े अब समस्या दूसरी रटगे तो एक बार तो सडन छोड़ दियो रटगे हैं नदी पढ़ी तो गंगा नदी शड़ी रटगे मारती लेकिन दुबारा उसको नहीं छेडा हमारे दिमाग में 24 घंटे बाद भूलने की परकेरियां सुरू हो जाती है अगर उस टोपिक को आपने 24 घंटे में दुबारा एक बार नहीं पड़ा तो कोई उचित्ते नहीं हरती है इत्ता बड़ा विद्वान होगे थे दुनिया के किसी आदमी को नहीं रहता 0.01% यह ऐसे लोग होते हैं जिनके एक बार पढ़ी हुई चीज याद रहती जो टोप में आता है ना मेरिट 70% रही 2nd grade की और जिसने पहली रहन का सिल्की है ना उसके बढ़े है चिंतर परसेंट तो फिर अगर अब यह मान ले कि इसकी पहली रहन का यह बड़ा इंटेलजेंट लड़का है तो भाई चिंतरी क्यों है सोमु सो क्यों को नहीं आया क्योंकि जो चीज एक्जाम में आई यह परते एक चीज उसी की पड़ियों ही थी रही तो को नहीं आता है पूरी की पूरी चीज किसे ही नहीं याद रहती अब दूसरी समस्या अगर चोईस गंटे में एक बार रीडिंग मार ली तो दुबारा आप साथ दिन में एक बार मारनी पड़ेगी फिर बूलने की परक्रिया साथ दिन तक रहेगी उसके बाद आपको एक महिने में एक बार रीडिंग मारनी यानि महिने में आपको कम से कम तीन बार वो चीज रीडिंग मारनी ही पड़ा तो सुत्या सुत्या पड़ा अरे सुत्या सुत्या कदी पड़ नीचे होगे सोईजे हो सोगे तो पढ़ाई के लिए बैठना पढ़ेगा सो के रीडिंग की जाती हाँ पहले का मेरा टोपिक पढ़ा हुआ है गंगा नदी अब तो आराम सी रीडिंग मारनी है रिलेक्स हो की लेकिन नया टोपिक पढ़ रहे तब आप सो के नहीं पढ़ सकती जब भी पढ़ो पास में रफ रजिस्टर होना चीए कैसे पढ़ना है रफ रजिस्टर में क्या लिखना है आपने टोपिक पढ़ा महारना परताप PAS में आपने लिखा लिखते रहो कि महाना परताप का जनम 1540 में हुआ पास में रफ रजिस्ट्र में लिख दो 1540 महाना परताप का जनम कुम्बलगट दुरग में हुआ पास में लिख दो कुम्बलगट बच्वन का नाम की का था? लिख दो क्यों काम की चीज तो यह है बाकी तो connecting वर्ड है आपने रफ में लिख दिया अब उसकी reading कैसे मारनी है अब क्या करना है अब आप यह देखो दुबारा reading मारो 1540 में क्यों जनम आज़ा कुम्भलगट दुरुग आच्छा कुम्भलगट दुरुग किक्का की चीज हो मान लो आ हमेशा रफ रजिस्टर नज़्दीक रखो उसमें से लिखते जाओ उसको फिर देखो गयार यह क्या चीज लिखी थी मैंने यह क्या चीज लिखी थी क्यूंकि काम करो तो कुछ ऐसा करो जिंदगी में कुछ भी कर लेना बले ही चाई बेच लेना बले ही जूस की दुकान खुल लेना लेकिन बढ़ाओ ना जो चीज बढ़ाओ पढ़ा रहे हो तो साड़ा ऐसा पढ़ाओ कि तुम्हारे जैसा सहर में को योर ना पढ़ाता हो चाय मनाते हो तो ऐसी मनाओ कि तुम्हारे जैसी कोई चाय ना मनाता हो सहर में लोग तुम्हारे पास 10 किलोमेटर से चल क कि आएंगे तुम्हें परचार करने की जरूरत नहीं होगी, साड़ा पढ़ो तो ऐसा पढ़ो कि तुम्हारी जैसा कलास में कोई और ना पढ़ता हूँ, अपतों के लागे कोई और पढ़ा है, कोई पढ़ता है, अपनी आदत होती है, अपचेक कराना हूँ, सार लैन पुछ अचा बायी थू कितना गंटा पड़े है वो झान पतव है कि को Just evolved कि पड़ने वारा बच्चा कभी नहीं बताता कि मैं कितने गंटे पड़ता हूं da कि जो किताबों से महबत करता है ना वो कभी नहीं बताता गुर्जी किताबह मुभत है हाँ वे माल लो कोई इंगलिस का टीचर है या हिंदी का है आप इंगलिस के टीचर के सामने इंगलिस की निंदा कर देना ना रहांगरेज जी कोई विश्य एगे ये कह देना आप बाई साहब उसकी BPI हो जाएगी जोगराफी वाले के सामने जोगराफी की निंदा कर देना BPI हो जाएगी उसकी गुसा आएगा उसका क्यूं? क्यूंकि वो किताबों से महबबत करता है BA के अंदर आपा जाता रजिस्ट्रिया मोडगे इस्टाइल जाता अब आप कोचिंग में आते हो किसी बच्चे का रजिस्ट्र मुड़ा हुआ है क्या? नहीं है मैं किसी चीज का ध्यान नहीं रखता लेकिन मेरे पास किताब में पड़ी है एक भी किताब का पेच मुड़ा हुआ नहीं मिलेगा क्यूंकि किताबों से मोहबबत है जिस दिन किताबों से मुखबत होगी ना बैस कमरों होएगो कमरे गए चारों और किताबां पड़ी होएगी बीच में सोनो उठनो अगर कोई बच्चा भी किताब फार देना इतना गुसा आता है थपड मार दो गो उसे क्योंकि अब आपको किताबों से मुखबत हो गई जिन्दगी में सिर्फ 6 मेने किताबों से मुखबत कर लो यह मान लो यह आपको सफलता कि ओ ले जाएगी क्योंकि जिसे चाहो उसे हासिल करो दिमाग की तीन अवस्ताएं होती है एक चेतन एक एचेतन एक अर्द चेतन जिसे चाहते हो ना उसे हासिल करो मान लो कभी किसी से मुखबत की बेपनाह मुखबत की उसे हासिल नहीं कर पाए तीन अवस्ताएं है एक तो चेतन है जो हमेशा एक्टिव रहता है जैसे मैं आपसे पुछो राजस्तान की राज़दानी जेपूर एक चेतन अर्द चेतन यानि बात गम में कही करें जीव गए निचारिये बाद जीव गए निचारिये जैसे मैं कहूं कोई जेपूर को राज़दानी किस कमेटी किस इफारिस पे बनाएगे किया विवा कहीं ओर हो गया उसका इसके बाद हम हमें ये चीज तकलीप देती है हमने इसे बुलाने की कोशिश की और उस चीज को हमने एचेतन मन में डाल दिया ये चीज तकलीप जो चीज हमें तकलीप देती है उसे हम एचेतन में डाल देते है इस चीज को हमने एचेतन दाली थी आज दुबारा चेतन मन में आ गई वो और फिर ये आपको परेशान करेगी राजस्तान पुलिस में लगने का सपना था नहीं लग पाई ये चीज आपको परेशान करती है आपने उसे एचेतन मन में डाल दिया या रब जैसे तैसे नायार बढ़िया को निनो करी ज जे आतिया कर गए उस चीज को हमने बुला दी क्योंकि ये चीज हमें तकलीफ दे रही थी जो चीजे हमें तकलीफ देती हैं उसे एचेतन मन में भेज देते हैं अब दो साल बाद पडोस के किसी लड़के के बारे में सुना कि उसका राजस्तान पुलिस में सेलेक्शन हो ग जो चीज हमने भुला रखी थी एचेतन मन में भेज दी थी आज वो फिर चेतन मन में आदू तुम्हें ये जिंदगी भर एचेतन मन परिसान करेगा नोकरी लगना है जिसे चाहो उसे हासिल करो वरना फिर तुम्हें ये मन हमेसा प्रिसा रुलाएगा तुम्हें तो नोकर में रहो मैं यह नहीं कहता आप 100 मत 100 जी भरके 100 लेकिन बाहर मत जाओ कितने गंटे सो गों पांच गंटे ना गुर जी पांच कहों चाले 10 गंटा ना गुर जी दस गों कुण मन जया दा आँ 12 गंटा 15 कुम्ब करन तो गोनी तू पंदरा गंटा माले बाकी किता बचिया नो नो मुई साड़ा चार ओर काड़ दे पांच गंटे भी अगर सुद करते हो तो भूत है लेकिन घूमना फिरना छोड़ते हो बाहर जाते हो ना बले एक गंटे के लिए जाते हो लेकिन आपको पता नहीं चलता वो आपका तीन घंटे खराब करता है दुबारा पढ़ाई के लिए सेट होने में टाइम लगता है गूमना फिरना एक दम छोड़ते हो कमरे के अंदर रहो बले सो कितना ही गुर्जी दिन इंगे पहले उठीए पढ़ नो जरूरी है इतना भाइदा जरूर होगा वरना कोई फरक नहीं पढ़ता है दिन में पढ़ो रात में पढ़ो कोई फरक नहीं पढ़ता रात को पढ़ने वाड़े भी नोकरी लगते हैं दिन में पढ़ने वाड़े भी नोकरी लगते हैं जिस दिन लगोगे ना एंकार में न सही उस दिन खड़े हो के कहना कि कटना पाई किसी से चाल मेरी लोग देने लगे मिसाल मेरी और वो भी मेरे फेंके हुए जुमलों से काम लेते हैं जिन से बंद है बोल चाल मेरी हैं